नमस्कार दोस्तों, ये हमारे NIOS pedagogy की हमारी क्लास नंबर 11 है। इससे पहले इसकी हमारी 10 क्लासेस हो चुकी हैं, तो अगर आपने उनको नहीं देखा हो आप उनको देख लीजिएगा, और अगर आप नए हैं आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं national education policy 1968 के बारे में, और ये क्लास आपकी DSSSB, STET, KVS, UP TET सभी तरह के टीचिंग एग्जाम्स के लिए बहुत ही फायदेमंद होने वाली है। तो इन क्लासेस की पीडीएफ्स के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिएगा, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। ठीक है, तो अगर हम बात करें एजुकेशन पॉलिसीज़ की, जो हमारी nep जिसको हम बोलते हैं, अगर हम इसकी बात करें तो अब तक हमारे पास कुल चार nep यहाँ पे आ चुकी हैं। हमारी nep 1968 या हमारी राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1968, उसके बाद हमारी अगली शिक्षा नीति आई 1986 में, जिसे हम nep 1986 बोलते हैं। इसके बाद हमारी अगली शिक्षा नीति जिसको हम रिवाइज nep 1992 भी कहते हैं, जिसे हम nep 1992 कहते हैं, ये हमारी 1992 में आई। इसके बाद हमारी जो अभी एकदम नवीनतम nep, हमारी जो nep 2020 है, तो कुल मिला के अभी तक हमारे पास कुल चार NEPs यहाँ पे आ चुकी हैं। पहली nep हमारी 1968 में आई, उसके बाद अगली nep हमारी 1986 में आई, फिर हमारी nep 1992 में आई, और अभी हमारी नवीनतम nep जो आई है 2020 में आई है। और इस वीडियो में आज हम करने वाले हैं nep 1968 के बारे में। ठीक है, तो अगर हम बात करें राष्ट्रीय शिक्षा नीति, तो मैंने आपको पिछली वीडियो में कोठारी आयोग के बारे में बताया था, जो कि हमारा 1961 से 1966 में आया था, जो 1961 में आया था और 1966 को जिसने अपनी रिपोर्ट भारत सरकार को प्रस्तुत की थी, और ये रिपोर्ट इसने 29 जून 1966 को प्रस्तुत की थी। ठीक है, और इसी रिपोर्ट के आधार पर हमारी राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1968 को यहाँ पे लाया गया, या फिर हम कहें कि जो कोठारी आयोग ने संस्तुतियाँ की थी उन्हीं संस्तुतियों के आधार पर nep 1968 को यहाँ पे डिज़ाइन किया गया। ठीक है, अगर हम आगे बात करें तो उन-, 29 जून 1966 के 9 महीने के बाद भारत सरकार ने 5 अप्रैल 1967 को संसद सदस्यों की एक समिति का गठन किया। और इसके बाद अगर हम बात करें तो समिति ने सर्वप्रथम शिक्षा द्वारा राष्ट्रीय एकता को मजबूत करने पर बल दिया। तो उस समिति ने जो हमारी कोठारी आयोग ने भी सिफारिश की थी, वही यहाँ पे समिति ने भी कहा कि समिति ने सर्वप्रथम शिक्षा द्वारा राष्ट्रीय एकता को मजबूत करने पर बल दिया। और इसके बाद समिति ने जो यहाँ पे कहा कि समिति ने भाषा नीति, कार्यानुभव, चरित्र निर्माण, विज्ञान और शिक्षा एवं शोध और शैक्षिक अवसरों की समानता पर विस्तार से विचार प्रकट किए और शिक्षा के सभी स्तरों में गुणात्मक सुधार पर अधिक बल दिया। उसने केंद्र और राज्य सरकारों के शैक्षिक उत्तरदायित्व निश्चित किए और अंत में प्राथमिकताओं के आधार पर भावी कार्यक्रम की रूपरेखा प्रस्तुत की। संसद में इस पर लंबी बहस और चर्चा भी हुई और राष्ट्रीय शिक्षा नीति को अंतिम रूप दिया गया।
तो यहाँ पे वही सारी बातें की जा रही हैं जो हमारे कोठारी आयोग ने संस्तुतियाँ प्रस्तुत की थी कि शिक्षा कार्यानुभव पर आधारित हो, उसमें वो चरित्र का निर्माण करे और यहाँ पे विज्ञान और शोध शिक्षा को यहाँ पे महत्व दिया जाए, साथ ही शिक्षा के सभी स्तरों पर यहाँ पे गुणात्मक सुधार किया जाए। ये सारी जो संस्तुतियाँ हमें कोठारी आयोग ने दी थी उसको यहाँ पे समिति ने स्वीकार किया, ठीक है। और आगे इसी के आधार पे हमारा 24 जुलाई 24 जुलाई उन्नीस सौ अड़सठ को भारत सरकार ने राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1968 की यहाँ पे घोषणा कर दी, ठीक है। तो अगर आप इसका पूरा यहाँ पे परिप्रेक्ष्य, पूरा इसका सार देखो तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1968 जो आई थी ये कोठारी आयोग की संस्तुति पे आई थी और कोठारी आयोग हमारा 1961 से उन्नीस सौ छियासठ में आया था, जिसने अपनी रिपोर्ट 29 जून उन्नीस सौ छियासठ को प्रस्तुत की थी और 5 अप्रैल उन्नीस सौ सड़सठ को संसद द्वारा एक समिति का निर्माण किया गया। उस समिति ने इन सभी रिपोर्टों, इन सभी संस्तुतियों पर विचार किया और इसके बाद 24 जुलाई उन्नीस सौ अड़सठ को भारत सरकार द्वारा यहाँ पे राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1968 की घोषणा की गई, ठीक है। उम्मीद करता हूँ ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। अब इसके बाद अगर हम आगे बात करें यहाँ पे तो इसके मूल तत्व क्या थे या इसमें क्या-क्या यहाँ पे चीज़ें यहाँ पे सुझाई गई या इसके मूल तत्व क्या थे, इसको एक बार हम यहाँ पे देख लेते हैं। तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1968 ने शिक्षा को एक राष्ट्रीय महत्व का विषय माना। यहाँ पर राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो थी वो शिक्षा को एक राष्ट्रीय महत्व का विषय यहाँ पे माना गया उसके द्वारा। और उन्नीस सौ अड़सठ की शिक्षा नीति ने कहा कि शिक्षा नीति में शिक्षा को राष्ट्रीय महत्व का विषय माना गया है और यह स्वीकार किया गया है कि शिक्षा द्वारा ही लोकतंत्र को अधिक मजबूत बनाया जा सकता है। शिक्षा के द्वारा ही स्वतंत्रता, समानता, भाईचारा, न्याय समाजवाद, धर्मनिरपेक्षता आदि के मूल्यों का विकास भी किया जा सकता है। राष्ट्रीय एकता को सबसे अधिक मजबूत करने के लिए उत्पादन, वृद्धि और राष्ट्र का सभी प्रकार से विकास करने के लिए और राष्ट्र की सांस्कृतिक पृष्ठभूमियों में इसका आधुनिकीकरण करने के लिए शिक्षा स्तर को सर्वप्रमुख माना गया। इसलिए शिक्षा राष्ट्रीय महत्व का एक प्रमुख विषय कहा गया। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो हमारी जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ अड़सठ थी उसने शिक्षा को राष्ट्रीय महत्व का विषय माना और nep 1968 ने कहा कि शिक्षा के द्वारा ही लोकतंत्र को और अधिक मजबूत किया जा सकता है। शिक्षा के द्वारा ही स्वतंत्रता का यहाँ पे, समानता का, भाईचारा का, न्याय समाजवाद का, धर्मनिरपेक्षता का यहाँ पे आदि मूल्यों का विकास किया जा सकता है और यहाँ पे राष्ट्रीय एकता को मजबूत किया जा सकता है। साथ ही उत्पादन में वृद्धि और राष्ट्र का जो विकास है, ठीक है, राष्ट्र का जो हमारा सभी प्रकार का विकास है ये पूर्ण रूपेण शिक्षा पर ही निर्भर करता है। तो इसीलिए यहाँ पे nep 1968 ने शिक्षा को राष्ट्रीय महत्व का विषय माना। अब इसके बाद अगर हम आगे इसमें बात करें ठीक है, तो यहाँ पे nep 1968 ने सुझाव दिया कि शिक्षा पर केंद्रीय बजट का 6% यहाँ पे व्यय किया जाए, कि शिक्षा पर केंद्रीय बजट का यहाँ पे 6% व्यय किया जाए। और क्यों, क्योंकि आपने पीछे यहाँ पे देख लिया है कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1968 ने शिक्षा को एक राष्ट्रीय महत्व का विषय माना, इसीलिए यहाँ पे केंद्र बजट से 6% शिक्षा पर व्यय करने का यहाँ पे प्रस्ताव रखा गया। जबकि आप उस समय की बात करो तो उस समय शिक्षा पर केंद्रीय बजट का केवल 2.9% ही व्यय किया जा रहा था। और शिक्षा को जब यहाँ पे राष्ट्रीय महत्व का विषय माना गया तो nep ने कहा कि यहाँ पे केंद्रीय बजट का 6% शिक्षा पर व्यय करना चाहिए। ठीक है, अब इसके बाद अगर हम बात करें तो nep 1968 ने ही संपूर्ण देश के लिए ten plus two plus three की अवधारणा यहाँ पे दी थी। या हम कह सके, कह सकते हैं कि जो हमारा ten plus two plus three की संरचना थी ये सर्वप्रथम हमारी, हमारी nep 1968 के द्वारा ही दी गई थी। अब इसके बाद अगर हम आगे बात करें तो यहाँ पे अनिवार्य एवं निःशुल्क प्राथमिक शिक्षा की व्यवस्था की बात की गई nep 1968 में। ठीक है, क्योंकि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 45 के अनुसार बताया जाता है कि 6 से 14 वर्ष वर्ग के बच्चों के लिए अनिवार्य एवं निःशुल्क प्राथमिक शिक्षा की व्यवस्था की, की जाएगी। और ये अनुच्छेद क्यों बनाया गया था इसके बारे में हमने डिटेल में बात कर ली है। यहाँ पे हमारा जो वर्धा कमीशन हुआ था, वर्धा कमीशन में बेसिक की नींव पड़ी थी और वहाँ पे गांधी जी ने सबसे पहले सपना देखा था कि सभी बच्चों को 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों को मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा यहाँ पे दी जाए। तो उसी के वजह से यहाँ पे फिर हमारा जो संविधान बना तो वहाँ पे अनुच्छेद 45 में इसका प्रावधान किया गया और उसी को आधार बनाते हुए यहाँ पे nep 1968 ने अनिवार्य एवं निःशुल्क प्राथमिक शिक्षा की व्यवस्था की यहाँ पे बात की, जिसमें nep 1968 ने कहा कि प्रथम 5 वर्ष के अंदर 6 से 11 आयु वर्ग के बच्चों को निम्न प्राथमिक शिक्षा अनिवार्य और निःशुल्क हो जाए। यहाँ पे 68 में nep आई थी तो आप प्लस इसमें 5 जोड़ लो तो यहाँ पे तिहत्तर, उन्नीस सौ तिहत्तर तक यहाँ पे बात की गई कि प्रथम 5 वर्ष के अंदर 6 से 11 वर्ष की आयु के बच्चों की शिक्षा यहाँ पे मुफ्त कर दी जाए। इसके बाद अगले 5 वर्षों के अंदर में 11 से 14 वर्ष की जो आयु के वर्ग के बच्चे हैं उनकी उच्च प्राथमिक शिक्षा भी यहाँ पे अनिवार्य और निःशुल्क हो जाए। इस प्रकार 10 साल में, मतलब कि आप समझो 1968 से और 1978 के मध्य यहाँ पे जो निःशुल्क प्राथमिक शिक्षा थी वहाँ पे अनिवार्य कर दी जाए। ठीक है, अब इसके बाद अगर हम आगे बात करें तो यहाँ से हमारा NIOS शुरू हो जाता है। NIOS में जितनी भी इंपॉर्टेंट चीज़ें यहाँ पे दी हुई हैं राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1968 के बारे में, उसको यहाँ पे एक बार हम एक बार देख लेते हैं। तो पहली राष्ट्रीय शिक्षा नीति शिक्षा आयोग उन्नीस सौ चौंसठ छाछठ की संस्तुतियों पर आधारित थी।
इसकी घोषणा उन्नीस सौ अड़सठ में की गई और राष्ट्रीय एकता और बृहद सांस्कृतिक तथा आर्थिक विकास को बढ़ावा देने के लिए आमूलचूल पुनर्रचना और समान शैक्षिक अवसरों की आवश्यकता को महसूस किया गया। नीति ने शैक्षिक विकास का पथ तैयार किया, जिसका उद्देश्य चौदह वर्ष तक के बच्चों के लिए अनिवार्य शिक्षा के लक्ष्य को पूर्ण करना था, जैसा कि भारतीय संविधान में व्यवस्था की गई थी। साथ ही शिक्षकों के लिए बेहतर प्रशिक्षण व योग्यता प्रदान करना भी इसका उद्देश्य था। नीति के मुख्य बिंदु आगे हम देखेंगे। तो इसमें जितनी भी सारी चीज़ें थी ये हमने पीछे डिस्कस कर ली है कि हमारी पहली राष्ट्रीय शिक्षा नीति शिक्षा आयोग है, जिसे हम कोठारी आयोग भी कहते हैं, ठीक है, जिसे हम कोठारी आयोग उन्नीस सौ चौंसठ छियासठ कहते हैं, उसकी संस्तुतियों पे आई थी। इसकी घोषणा उन्नीस सौ अड़सठ में की गई थी और यहाँ पे चौदह वर्ष तक के बच्चों के लिए मुफ्त व अनिवार्य शिक्षा की भी बात की गई थी और शिक्षा में अमूल चूल पुनर्रचना की यहाँ पे बात की गई थी और सभी को समान शैक्षिक अवसरों की भी बात की गई थी। इन सारी इन सारी चीज़ों को यहाँ पे हमने पीछे डिस्कस कर लिया है। अब इसके बाद अगर हम आगे बात करें तो यहाँ पे हमारा कुछ पॉइंट है, इनको हम डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहला पॉइंट है निःशुल्क तथा अनिवार्य शिक्षा। यहाँ पे जो भी हमने पीछे डिस्कस कर लिया था उसको एक बार हम फिर से समझ लेते हैं कि यहाँ पे चौदह वर्ष तक की आयु के सभी बच्चों के लिए निःशुल्क तथा अनिवार्य शिक्षा प्रदान करने के लिए गंभीर प्रयास करना, विद्यालयों से विद्यमान अपव्यय तथा गतिरोध स्टेगनेशन को कम करना और यह सुनिश्चित करना कि प्रत्येक बालक जो विद्यालय में प्रवेश पाता है निर्धारित पाठ्यक्रम को सफलतापूर्वक पूर्ण करे। तो यहाँ पे छः से चौदह वर्ष तक के आयु के बच्चों के लिए मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा की बात की ही गई, उसके लिए सरकार को गंभीर प्रयास करना ही था। साथ ही साथ विद्यालय में जो अपव्यय है, ठीक है, और जो गतिरोध है या स्टेगनेशन जिसको हम बोलते हैं, स्टेगनेशन का जो हमारा मतलब होता है वो किसी बालक का यहाँ पे, किसी बालक का एक वर्ष तक एक ही कक्षा में रुके रहना, वहीं पे स्टॉप लग जाना उसका, या आप ये भी समझ लो कि मान लो कोई बालक क्लास तीन में है और वो क्लास थर्ड में या तीन में यहाँ पे फेल हो जाता है, ठीक है, क्लास तीन में यहाँ पे फेल हो जाता है और दोबारा फिर उसे क्लास तीन ही पढ़नी पड़ती है, तो इसी को हम स्टेगनेशन बोलते हैं, इसी को हम गतिरोध बोलते हैं। तो इसको यहाँ पे दूर करने की बात की गई और nep 1968 ने पहली बार ये भी सुझाव दिया था कि प्राथमिक और उच्च प्राथमिक यहाँ पे एक से लेकर आठ तक के बच्चों को यहाँ पे फेल ना किया जाए, ठीक है। इसके बाद हमारा अगला पॉइंट है अध्यापकों की स्थित पारिश्रमिक तथा शिक्षा। अध्यापकों को समाज में एक प्रतिष्ठित स्थान प्रदान करना तथा उनकी शैक्षणिक स्वतंत्रता का संरक्षण करना, पर्याप्त तथा संतोषजनक पारिश्रमिक पारिश्रमिक तथा संतोषजनक सेवा शर्तें सुनिश्चित करना तथा अध्यापक शिक्षा और विशेषकर सेवाकालीन अध्यापक शिक्षा पर यहाँ पे बल देने की बात की गई। तो यहाँ पे अध्यापकों की शिक्षा के साथ साथ अध्यापकों को एक समाज में उचित स्थान दिलाने की यहाँ पे nep 1968 ने यहाँ पे बात की।
साथ ही साथ उनकी शैक्षणिक स्वतंत्रता की यहाँ पे बात की, ठीक है। और यहाँ पे उन्हें पर्याप्त तथा संतोषजनक पारिश्रमिक की बात की कि जिससे जो अध्यापक हैं अगर उनको उचित रूप से यहाँ पे उनके पारिश्रमिक या फिर उनके कार्य का यहाँ पे उनको वेतन मिलेगा तो फिर अपने कार्य को वो बहुत ही अच्छे ढंग से यहाँ पे कर पाएंगे। इसकी यहाँ पे nep 1968 ने बात की। इसके बाद अगर हम आगे बात करें तो यहाँ पे हमारा DSSSB, हमारा जो DSSSB PRT होता है उसमें ये हमारा 11/11/19 को शाम की शिफ्ट में ये एक प्रश्न आया था, इसको भी एक बार हम डिस्कस कर लेते हैं। साथ ही साथ हम एक पेडागॉजी सीरीज शुरू करने वाले हैं जिसमें हम सारे प्रीवियस ईयर पेपर जितने भी अभी तक पेडागॉजी कोई भी क्वेश्चन किसी भी एग्जाम में आए हैं उनको हम डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे हमारा ये जो क्वेश्चन है कि शिक्षा में अवरोधन का तात्पर्य है, meaning of stagnation in education, बालक का विद्यालय में प्रवेश न लेना, taking not admission in school by the child, बालक का विद्यालय न जाना, not going to school by the child, बालक द्वारा विद्यालय छोड़ देना, leaving the school by a child, किसी बालक का एक वर्ष से अधिक समय तक एक ही कक्षा में रहना, retention of a child in same class for more than 1 year. तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अभी मैंने ऊपर आपको इस बारे में डिस्कस भी किया था कि स्टेगनेशन का तात्पर्य होता है किसी बालक का एक वर्ष से अधिक समय तक एक ही कक्षा में रहना। इसका मतलब होता है कि बालक हमारा उस क्लास में फेल हो गया और वो दोबारा उसको पढ़ रहा है उसी क्लास में। इस, इसका मतलब हम ये भी लगा सकते हैं अगर कोई बालक एक वर्ष से अधिक समय तक एक ही क्लास में रहता है तो उसको हम स्टेगनेशन बोलते हैं, ठीक है। अब अगर हम आगे बात करें तो यहाँ पे हमारा तीसरा पॉइंट है भाषाओं का विकास। यहाँ पे क्षेत्रीय भाषाओं के विकास की बात की गई, माध्यमिक स्तर पर त्रिभाषा फार्मूला को प्रभावी रूप से कार्यान्वित करने की बात की गई nep 1968 में। इसके बाद शैक्षिक अवसरों का समकरण, सामाजिक संबद्धता तथा राष्ट्रीय एकता को प्रोत्साहित करने के लिए शैक्षिक अवसरों को सम करना, इस उद्देश्य की पूर्ति के लिए क्षेत्रीय असंतुलन को ठीक करना, सभी विद्यालयों में बच्चों को मेरिट के आधार पर प्रवेश सुनिश्चित करना तथा समाज के सुविधा वंचित वर्ग के हितों का संरक्षण करना, यहाँ पे nep 1968 ने ये भी बात कही। इसके बाद इसके बाद हम अगले पॉइंट पे बात करते हैं कि साक्षरता तथा प्रौढ़ शिक्षा को प्रचारित करना, जन निरक्षरता को समाप्त करना तथा व्यावसायिक तथा औद्योगिक प्रतिष्ठानों के कर्मियों को कार्यात्मक साक्षरता तथा सतत शिक्षा प्रदान करना, माध्यमिक स्तर पर तकनीकी तथा व्यावसायिक शिक्षा को सही रूप में अंतिम बनाने के लिए संयोजन अनिवार्य है। यहाँ पे जो औद्योगिक प्रतिष्ठानों में यहाँ पे जो कर्मियों में कार्यात्मक साक्षरता की बात की जा रही है, ये ऐसी बात की जा रही है कि मान लो कोई कर्मचारी किसी कम, किसी कंपनी में कार्य कर रहा है, ठीक है, कोई कर्मचारी किसी कंपनी में कार्य कर रहा है तो उसको इतना यहाँ पे साक्षर बना दिया जाए कि वो अपने दैनिक कार्यों, अपने रोज़मर्रा के कार्यों को वो बखूबी वहाँ पे निर्वाह कर पाए। इसी को हम कार्यात्मक साक्षरता कहते हैं, ठीक है। अब इसके बाद अगर हम आगे बात करें यहाँ पे तो यहाँ पे पुस्तकों के उत्पादन के बारे में कहा गया कि बच्चों के लिए उच्च गुणवत्तायुक्त पुस्तकों का उत्पादन विद्यालयों तथा विश्वविद्यालयों के लिए कम लागत की पुस्तकें उपलब्ध करवाना। इसके बाद खेल कूद और क्रीड़ा, विद्यार्थियों का शारीरिक स्वास्थ्यता व क्रीड़ा कौशल बढ़ाने के उद्देश्य से खेल कूद, क्रीड़ा आदि का विकास करना। अंशकालिक शिक्षा तथा पत्राचार पाठ्यक्रम, यहाँ पे दूरस्थ शिक्षा की यहाँ पे व्यवस्था करने की भी सिफारिश nep 1968 ने यहाँ पे की थी कि बच्चों तथा विद्यालयी विद्यार्थियों, अध्यापकों तथा कर्मियों के लिए व्यापक स्तर पर अंशकालिक शिक्षा तथा पत्राचार पाठ्यक्रमों का विकास करना जो उसी स्तर के हों जैसे पूर्णकालिक पाठ्यक्रम के हैं। लगभग दो दशकों तक देश की शिक्षा को इस नीति से दिशा मिली। धीमे परंतु निरंतर प्रगति हुई, जिससे बहुत सारे नवाचारी कार्यक्रम तथा पद्धतियां आरंभ की गई। राष्ट्रीय एकता के संदर्भ में इसकी समीक्षा की गई है। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा जो nep 1968 था ये भी हमारा यहाँ पे समाप्त होता है। इसके बाद हम अगली वीडियो में यहाँ पे आपसे nep 1986 के बारे में डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो को पसंद आई होगी। तो वीडियो अगर आपको पसंद आती है वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और साथ ही साथ इन क्लासेस के पीडीएफ्स के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिएगा।